हरिओम तत्सत। आज हम थोड़ा अलग टॉपिक और थोड़ा जो 24 Numerology के मुताबिक ये जो 24 अंक का आजकल बहुत ही प्रचलित हुआ है, तो उसका कारण क्या है वो थोड़ा मैंने रिसर्च किया और थोड़ा आठ नौ महीने से मैं उसके ऊपर प्रयोग करता था और जो जो कुछ मुझे प्राप्त हुआ मैं आपको बता रहा हूँ। तो थोड़ा समय निकाल कर उसको ध्यान से सुनिए और उसका अमल कीजिए। पहली बात, अंक शास्त्र जो है Numerology कहते हैं, वो 24 को बोलते हैं मोस्ट लकी नंबर। उसमें ऐसा क्या राज है, तो उसमें दो नंबर जो है वो मून चंद्र को बता रहा है। तो चंद्र मतलब क्या है, तो मन है, विचार है। उसके साथ साथ देखा दो नंबर क्या बता रहा है, तो ड्यूअलिटी, द्वंद्व बता रहा है। तो द्वंद्व में क्या होता है, तो दो होते हैं, पुरुष और प्रकृति। पुरुष को गॉड यानी ईश्वर कह सकते हैं, प्रकृति यानी नेचर या शक्ति कह सकते हैं। चार कौन है, तो चार राहु के अंक के, राहु के से जुड़ा हुआ है। और चार के साथ और भी देखते हैं तो वो चार नंबर जो होता है वो सनातन धर्म का भी प्रतीक माना गया है। जो तीन देवता ब्रह्मा विष्णु महेश, उसमें से जो ब्रह्मा देवता है उसका भी चार मुख, उसके फेस चार होते हैं। चार दिशा यानी डायरेक्शन भी चार है। चार कोने यानी जो कॉर्नर कहते हैं वो भी चार कॉर्नर है। ऋतु वो भी चार है यानी सीजन जो बोलते हैं वो चार है। स्क्वायर जो चौरस होता है उसकी चार बाजू होती है। तो इसके साथ ये चार शब्द जुड़ा हुआ है राहु के साथ। तो दो प्लस चार करेंगे तो छः मिलेगा। तो छः मतलब क्या हुआ, वीनस, शुक्र हो गया। तो शुक्र क्या है, तो भौतिक सुख संपत्ति का वो कारक है। यानी कोई भी आपको लग्जरियस आइटम चाहिए और ख़ास करके आपको health, wealth, happiness and prosperity चाहिए तो शुक्र का सहारा लेना ही पड़ेगा। Lakshmi भी जो कुछ देता है वो शुक्र ही देता है। यानी तंदुरुस्ती हो गया, पैसा धन हो गया, सुख संपत्ति, वैभव, समृद्धि, ये सब देता है शुक्र। तो दो यानी चंद्र हो गया, चार यानी राहु हो गया। और राहु का आज कलयुग का राजा भी कह, लोग कहते हैं, वो बिल्कुल सही है। चंद्र से पैसा धन भी जुड़ा हुआ है, लागनी इमोशन भी जुड़ा हुआ है।
तो ये जो कॉम्बिनेशन है दो चार यानी 24 है, तो उसमें चंद्र, राहु और शुक्र ये तीनों उसमें बहुत इसकी इफेक्ट मिलती है। ये 24 नंबर को एंजल नंबर भी कहा गया है। नया साहस करना या हकारात्मक विचार, उसको बोलते हैं एडवेंचर है या तो कोई पॉजिटिव थिंकिंग ये जीवन में कर सकते हैं आप। 24 का मतलब होता है सक्सेस यानी सफलता। तो ये एंजल नंबर भी 24 में गिनती करते हैं। तो उसका उपयोग आप कैसे कर सकते हैं? तो उसका उपयोग के लिए क्या करना है, अगर आप राइटी है तो लेफ्ट हैंड में लिख दे लेना है कि अंगूठा है उसके नीचे और जो हमारी लाइफ लाइन है उसके थोड़ा ऊपर, तो वो जो शुक्र का पर्वत कहा जाता है, माउंटेन ऑफ वीनस कहते हैं, तो वो शुक्र के पर्वत में सेंटर में 24 लिख सकते हैं। हमारी जो ब्लू कलर की बॉल पेन होती है वो इंक से आप 24 लिख सकते हैं। तो ये अंधश्रद्धा की बात नहीं है, ये पूरा साइंस है और ये पूरा इसके पीछे साइंस छिपा हुआ है। तो शुक्र यानी वीनस वो सब कुछ आपको देने वाला है, Lakshmi भी देगा, तो वो वहाँ 24 लिखते हैं तो इसका इफेक्ट आपको बढ़ जाता है। उसके बहुत सारे प्रयोग मेरा अभी चलता है। छोटे कागज़ में 24 लिखकर आप पॉकेट में भी रख सकते हैं, अपने मंदिर के पास रख सकते हैं, किताब में भी रख सकते हैं, ये सब प्रयोग चालू है। अच्छा, अब एक और चीज़ आप ध्यान में रखिए, मैं समझाने की कोशिश करता हूँ कि देखो पहले ज़माने में क्या था, तो सब गिनती होती न होरा से होती थी। तो Jyotish शास्त्र की अगर बात करते हैं तो अहोरात्र यानी उसको दिन रात कहते थे। अहोरात्र में से अ और त्र पहला और लास्ट जो अंक निकल जाता है अक्षर, तो उसमें बीच वाला होरा रहता है। और होरा का मतलब है एक दिवस में जो 24 कलाक यानी 24 घंटे होते हैं, उस तो एक घंटे की एक होरा यानी 24 होरा होती है। उसकी गिनती भी दिन से लेकर सूर्योदय तक होता है और सूर्यास्त से लेकर दूसरे दिन का सुबह तक होता है। तो ये जो एक होरा मतलब एक कलाक, तो आज देखो अंग्रेजी शब्द भी H O U R hour शब्द जो बना है वो होरा पर से ही बना हुआ है। तो देखो हमारे ऋषि मुनियों के पास कितना बड़ा नॉलेज था। और आप सबको मालूम है कि जो हमारी जो पृथ्वी है वो अपनी धरी पर वो गोल घूमती है और पूरा एक चक्कर 24 घंटे में मतलब एक दिन में पूरा करती है। इसी से ही लगभग ये 24 कलाक होता है। तो दिन के 12 घंटे और रात के 12 घंटे बराबर यानी कुल 24 घंटे एक दिन में गिनती होती है।
अब देखिए, पहले ज़माने में सूक्ष्म गणित भी था, तो समय को कैसे मापते थे? तो ढाई घटी बराबर एक घंटा, एक कलाक होता था। एक घटी बराबर 24 मिनट, यहाँ भी 24 का अंक है। एक पल बराबर 24 सेकंड, यहाँ भी 24 है। एक अंश बराबर 4 मिनट, और उसको सेकंड में कन्वर्ट करते हैं तो 4 मिनट को इंटू सिक्सटी करना पड़ेगा, तो 240 यानी 240 सेकंड आती है। यानी एक अंश बराबर 4 मिनट या तो फिर 240 सेकंड, यहाँ भी 24 आ गया। एक कला बराबर 4 सेकंड, तो ये गिनती भी करते थे, उसमें भी 24 अंक का महत्व होता है। और आगे देखते हैं, ये पूरी दुनिया का अर्थव्यवस्था जो चल रही है वो बेस कौन सा है? तो कि गोल्ड, सोना है। और सोने में भी देखो 24 कैरेट का गोल्ड, 24 कैरेट, वहाँ भी 24 का इस्तेमाल करते हैं। 24 कैरेट का गोल्ड का मतलब हुआ 100% शुद्ध सोनू, तो 24 कैरेट लिखा जाता है, या तो फिर 999, नौ सौ नव्वानवे स्टैम्प ऐसा मारा जाता है। और उसका मीनिंग भी होता है pure gold with no other metals, एकदम प्योर, प्योर बोलते हैं उसको, शुद्ध सोना, 24 कैरेट मतलब। और एक आध बात समझ लेते हैं, जो हमारे पुराने शास्त्र, उसमें एक शास्त्र है सांख्य शास्त्र, दर्शन शास्त्र भी कई लोग कहते हैं, उसमें 24 तत्वों की बात बताई है। पहले तो 5 तत्व या 5 महाभूत बोलते हैं, पृथ्वी, जल, अग्नि, वायु, आकाश। फिर 5 तन्मात्रा है, गंध, रस, रूप, रस, स्पर्श और शब्द। फिर 5 ज्ञानेंद्रिय है, नाक हमारी जीवा है, आँख यानी चक्षु है, त्वचा है, चमड़ी है, और कान यानी कर्ण है। फिर 5 कर्मेंद्रिय भी है, हाथ है, पैर है, मुख है, ये गुदा मार्ग है और लिंग। और उसमें ये पाँचों बीस हुआ, 4 कौन सा है? प्रकृति है, बुद्धि, अहंकार, और कई लोग मन उसको एंटर कर लेते थे, 4 24 हो गए। और 25वां तत्व है पुरुष तत्व, उसको भगवान कहते हैं, गॉड कहते हैं। तो ये 24 मूल तत्व है, या उसको प्रकृति भी कहा जाता है। और उसमें जब ये सब निर्जीव है, उसमें जब पुरुष तत्व यानी जब जीव एंटर होता है, आत्मा एंटर होता है, ये 25वां तत्व, तो पूरा शरीर भी इससे बना हुआ है। और एक दूसरा उल्लेख मिलता है, उसमें 5 तत्व, 5 तन्मात्रा, 5 ज्ञानेंद्रिय, 5 कर्मेंद्रिय और 4 अंतःकरण उसमें लेते हैं। 4 अंतःकरण में आता है मन, बुद्धि, चित्त और अहंकार। तो ऐसे भी 24 प्रकृति कह सकते हैं।
और एक मजे की बात समझ लेते हैं, आप सबको मालूम है गायत्री मंत्र, ओम भूर्भुवः स्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो नः प्रचोदयात्। तो ये इसमें भी 24 अक्षर है और ये गायत्री मंत्र 7 ऋषियों ने मिलकर दिया है। हर एक ऋषि की थोड़ी थोड़ी देन है इसमें, इसलिए ये मंत्र भी बहुत पावरफुल है। तो 24 अक्षर होते हैं और 24 अक्षर के 24 देवता भी है। इसका मतलब उसमें 24 चैतन्य शक्ति शामिल है। तो ये 24 अक्षर के साथ 24 शक्ति बीज मंत्र भी कहा जाता है। तो जो लोग गायत्री मंत्र की उपासना करते हैं उसको ये मंत्र से शक्तियों का लाभ मिलता है और उसको सिद्धि भी प्राप्त होती है। और आगे एक समझ लेते हैं, श्री दत्त भगवान यानी दत्तात्रेय, उसको भी 24 गुरु बनाए थे। तो गुरु दत्तात्रेय के भी 24 गुरु है। पहला है कबूतर, दूसरा पृथ्वी, तीसरा सूर्य, चौथा है पिंगला, पांचवा है वायु, छठा है मृग, सातवां समुद्र, आठवां पतंग, नौवां है हाथी, दसवां है आकाश, ग्यारह जल, बारहवां मधुमक्खी, तेरहवां मछली, चौदहवां बालक और पंद्रह है कुरर पक्षी, छठा है अग्नि, अरे सॉरी सोलहवां है अग्नि, सत्रह है चंद्रमा, अठारह है कुमारी कन्या, उन्नीसवां है सांप और बीसवां है बाण बनावनार यानी जो बाण बनाता है, तीर बनाता है उसका, इक्कीसवां है मकड़ी, बाईसवां है भृंगी और चौबीसवां है अजगर और लास्ट में चौबीस है वो भंवरा। यानी दत्त भगवान ने भी ऐसे 24 गुरु बनाए थे। अब सूक्ष्म में और जाते हैं तो जो ब्राह्मण होते हैं तो ब्राह्मण के भी मुख्य 24 गोत्र होते हैं और हर एक गोत्र की एक कुलदेवी भी होती है। यानी 24 गोत्र है तो 24 कुलदेवी भी है। थोड़ा मैं नाम बोल बता देता हूँ। पहला गोत्र भारद्वाज, उसका जो कुलदेवी है श्री माता। दूसरा गोत्र वत्स प्रथम, उसका कुलदेवी है तारिणी। तीसरा गोत्र कौशिक, उसका गौ जो कुलदेवी बोले गौत्रपा। चौथा है कुश, उसका कुलदेवी आशापुरी। पांचवा है सांडिल्य, इच्छापूर्ति नासिनी। छठा है कश्यप, उसकी कुलदेवी है पिपली। सातवां गोत्र गौतम, उसका कुलदेवी विकारवशा। आठवां छांदन, उसका कुलदेवी जगन्माता। नौवां है जानुकर्ण, उसका है महामाता। दसवां गोत्र वत्स द्वितीय, उसका कुलदेवी है सिद्धा। ग्यारह गोत्र वशिष्ठ, कुलदेवी भट्टारिका। बारहवां है धारण और उसका कुलदेवी कदम्बा। तेरहवा गोत्र आत्रेय, उसका कुलदेवी विकरा। और चौदहवा है भांडिल, उसका है मीठा। पंद्रह गोत्र लौकिक, उसका कुलदेवी सुपर्णा। सोलहवा गोत्र कृष्णायन, उसका वसुजा। सत्तरवा गोत्र उपमन्यु, कुलदेवी महादेवी। अठारहवा गोत्र गार्ग्य, उसका कुलदेवी मातंगी। उन्नीसवां कुलदेवी मुद्दगल, उसका कुलदेवी वाणी। बीसवां गोत्र मौषक, उसका कुलदेवी मुकुटेश्वरी। इक्कीसवां गोत्र पुण्यासन, उसका कुलदेवी भट्टी भद्री। बाईसवां पराशर, कुलदेवी महाशक्ति संहारी। तेईसवां गोत्र कौंडिन्य, उसकी कुलदेवी महाबला। और लास्ट में चौबीसवां गोत्र गंगासन, उसका कुलदेवी महादेवी चामुंडा। तो ऐसे कुल ब्राह्मण के मुख्य 24 गोत्र, उसका 24 कुल देवी। और आगे जो देखते हैं तो हमारा जो भारत देश है उसका ध्वज है, उसका झंडा जो है, उसके बीच में अशोक चक्र बताया गया है। और हर एक अशोक चक्र में जो 24 तितलियाँ यानी लाइन होती है, वो वो भाग जो होते हैं 24, तो अशोक चक्र का भी ये उसका दूसरा नाम कर्तव्य चक्र भी कहा गया है। और ये जो 24 लाइनें बता रही है अशोक चक्र की, वो मनुष्य के 24 गुणों के निर्देश करते हैं। या दूसरे तरीके से कहा जाता है तो मनुष्यों के लिए ये 24 धर्म मार्ग बताए गए हैं। और ये 24 धर्म मार्ग कोई भी देश उसका अमल करता है तो वो प्रगति के अग्रसर हो जाता है, यानी अपने उन्नति के मार्ग पर रहता है। और लास्ट में जैन धर्म की बात कर लेते हैं तो जैन धर्म में भी 24 तीर्थंकर की बात बताई है। जो पहला तीर्थंकर वो है ऋषभनाथ या तो ऋषभदेव कहते हैं। और आखिरी का जो चौबीसवां तीर्थंकर वो है श्री महावीर स्वामी। करीब करीब पाँच सौ नव्वानवे से लेकर पाँच सौ सत्ताईस ईस्वी सन पूर्वे वो हो गए हैं। और वो 24 तीर्थंकर की जानकारी भी कैसे वो प्राप्त करते हैं, तो उसके हर एक तीर्थंकर के 24 चिन्ह होते हैं, यानी 24 तीर्थंकर भी है या प्रभु कह लो तो उसका 24 चिन्ह भी है। तो जो उसकी प्रतिमा या जो मूर्ति बोलते हैं उसके नीचे के भाग में एक एक चिन्ह होता है, उससे उसकी जानकारी मिल जाती है। जैसे कि ऋषभनाथ या तो ऋषभदेव है, वो प्रतिमा के नीचे बैल का चिन्ह होगा, बड़द।
जो चौबीसवां तीर्थंकर महावीर स्वामी का है तो वहाँ सिंह सिंह का चिन्ह होगा, तो इससे पता चल जाता है कि ये महावीर स्वामी की प्रतिमा है। मेरा कहने का मतलब इतना ही है कि 24 अंक बहुत जगह जुड़ा हुआ है और ये बहुत ही ये लकी नंबर है, तो आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। जैसे मैंने आगे बताया है, अपने बाएं या तो दाएं हाथ में अंगूठे के नीचे के भाग में जो शुक्र पर्वत कहते हैं वहीं पर ब्लू बॉल पेन से 24 लिखना है, 24 लिखना है, मार्कर पेन से नहीं लिखना है। हाँ, अगर वो चला जाता है, हाथ धो धोया तो अब चला गया, कोई चिंता की बात नहीं, फिर से आप लिख सकते हैं। आपको अवश्य लाभ होगा। हरिओम तत्सत अस्तु।
हमारा यह वीडियो आपको पसंद आया है तो उसको लाइक करके अपने ग्रुप में शेयर कर लीजिए और आप सबको विनंती, हमारी चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।